पंजाब और हर्याना में MSP पर दान खरीट शुरू होने से पहले मौसम का मिजास बिगड़ गया है इस वज़ा से दोनों राज्यों की किसान और क्रिशी विभा के अधिकारी परेशान है अगर एक दो दिन और बारिश हो जाती है तो काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा पंजाब में एक अक्टोबर से सरकारी दरोपर दान की खरीट शुरू हो जाएगी जबकि हरियाना सरकार ने 25 सितंबर यानी शनिवार से ही दान खरीट शुरू करने की गोशना की थी लेकिन गुरुवार को हुई बारी बारिश ने परेशानी बढ़ा दी है इससे ना सिर्फ किसानों को दिक्कत है बलकि राजे सरकार के लिए भी एक बड़ी समस्या है बारिश के बावजूद कृशी विभागों ने नुकसान का आखलन करने और किसानों को सलाजारी करने के लिए अपनी फील्ड टीमों में को रवाना किया है कई जिलों में खेतों के में जल भराव और खड़ी फसल के चपेट होने की सूचना मिली है हरियाना के मुख्य मंतरी मनोहर लाल खटर ने बारिश और जल भराव के कारण फसलों को हुई नुकसान का आखलन करने के लिए एक विशेश गिर्दावरी का आदेश दिया है क्रिशी विशेशग्यों का कैना है कि अगर आने वाले दिनों में बारिश जारी रही तो ना केवल खरीद में देरी होगी बलकि फसल की सेहर भी प्रभावित होगी इसके अलावा अनाच्छी कुडने, काला पड़ने और रंग बदलने की चपेट में आ जाएगा इस साल बासमती समेथ करीब 31 लाख हेक्टेर में धान की खेती हुई है पंजाब की क्रिशी आयुक्त ने कहा है कि ये चिंदा का विशे है लेकिन आपात स्थीती जैसी कोई स्थीती नहीं है हम जमीनी स्थीती को देख रहे हैं जिला क्रिशी अधिकारियों को फिल्ड में बने रहने के लिए भी कहा गिया है इस खरीब सीजर में मौसम की स्थीती फसल की व्रीदी के लिए एकदम सही रही लेकिन आने वाले दिनों में और बारिश से खरीद प्रवावित होगी मौसम विवाग ने आने वाले दिनों में और बारिश की चेतावनी जारी की है हरियाना क्रिशी विवाग करनाल के उपनी देशक ने कहा है कि इस सर पर बारिश धान के लिए हानिका रख है क्योंकि इस से खड़ी फसल में वाइट प्लांट होपर कीट का हमला हो सकता है अगर शुरुवाती दौर में इस कीट की आबादी पर नियंदरन नहीं किया गया तो यह कीट कुछ ही तिनों में पूरे खेत में फैल जाता है